सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार। बेटा सबसे पहले तो आप सभी का चैनल पर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। और लगभग पाँच सात दिनों के लंबे गैप के बाद हम लोग डिस्कस कर रहे हैं फिर से इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर। और इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा BA part third year के सोशलॉजी के सेकंड पेपर के ऊपर। और इसमें मैं आपको बता दूं कि रेगुलर बच्चों का जो पेपर होता है वो अस्सी नंबर का होता है और प्राइवेट बच्चों का सौ नंबर का होता है। और पेपर का नाम है contemporary India and social problems. और इंग्लिश वाले बच्चों के लिए, हिंदी वाले देख ही रहे। वही तीन खंड होंगे ए बी सी, और एक एक नंबर वाले क्वेश्चन होंगे दस, और पांच क्वेश्चन दस दस नंबर के होंगे, और जो रेगुलर बच्चे हैं उनके लिए वो चालीस के होंगे। इसी प्रकार से आप लोग थोड़ा सा नीचे बढ़ोगे तो जो सी खंड है उसमें दो क्वेश्चन आप लोगों के जो है बीस बीस नंबर के आएंगे प्राइवेट बच्चों के लिए, और रेगुलर बच्चों के लिए जो है तीस नंबर के आएंगे। इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की मैं बात करूँ तो ये बेहद सिंपल सा पैटर्न है, मतलब बेहद सिंपल सा है। यहाँ पर मेरा ये मानना है कि आप चाहें तो ये पेपर सबसे साधारण पेपर मुझे लगता है पढ़ने के हिसाब से और गैस पेपर लगाने के हिसाब से। टॉपिक वाइज आप लोग पढ़ लीजिए और बहुत शानदार पेपर आपका हो जाएगा। क्यों होगा उसका रीज़न मैं आपको समझा देता हूँ। और देखिए, सबसे पहले तो आप किसी भी दो यूनिट्स को कंप्लीट कर लीजिए, जिसमें एक तो पहली यूनिट को मैं मानता हूँ कि पहली यूनिट को कंप्लीट कर लीजिए, जिसमें से आपका बीस नंबर का भी क्वेश्चन आ जाएगा और दस नंबर का भी आ जाएगा, ठीक है। और एक मेरा ये मानना है कि एक आप नीचे की किसी एक यूनिट में से, जैसे मुझे ये लगता है कि शायद चौथी यूनिट काफ़ी बढ़िया है, इसके अतिरिक्त आप देखोगे कि दूसरी यूनिट भी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन चौथी यूनिट में से आप चाहो तो पूरी कर सकते हो। तो कोई भी दो यूनिट आप पूरी पढ़ लो, जिसमें से बीस बीस नंबर के भी क्वेश्चन हो जाएंगे, और उसके बाद बाकी जो तीन यूनिट है उसमें से दस दस नंबर के पढ़ो। तो ये तो रणनीति हो गई, ठीक है। और जो क्वेश्चंस बनते हैं या जो टॉपिक टॉपिक इंपॉर्टेंट बनते हैं, मेरा ये मानना है कि आप जैसे तीन तीन ही टॉपिक दे रखे हैं, सिलेबस को आप उठा के देखोगे तो तीन तीन ही टॉपिक दे रखे हैं, यानी टोटली पंद्रह टॉपिक है और पंद्रह ही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो इसका मतलब ये है कि इसमें तो कहीं बहुत ज़्यादा गुंजाइश बचती ही नहीं है। और क्वेश्चंस के बजाय मैं यही चाहूँगा कि आप लोग टॉपिक को ही कंप्लीट करें और हर यूनिट से दो टॉपिक कंप्लीट कर लें। जो भी टॉपिक आपको उचित लगते हैं वहाँ से आप लोग दो टॉपिक कंप्लीट कर लें और उसी की आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करें। जैसे मेरा ये मानना है कि जैसे सामाजिक समस्याओं, चूँकि सोशल प्रॉब्लम का पेपर है, तो एक तो आप सामाजिक समस्याएँ क्या होती हैं और सामाजिक विघटन क्या होता है, ये दोनों चीज़ें क्या होती हैं, इसका इनमें अंतर क्या है और इनका अर्थ और इनका संबंध, ये आप यहाँ से पढ़ लीजिए। तो यहाँ से संभवतः आपको एक बीस नंबर का क्वेश्चन मिल जाएगा। यदि आपको लगता है कि सैद्धांतिक परिप्रेक्ष्य थोड़ा सा टफ पड़ता है तो इसको आप छोड़ दें और सामाजिक समस्याओं के प्रकार और कारक आप लोग पढ़ लीजिए। तो ये दो टॉपिक मेरे हिसाब में ऊपर की यूनिट से आप लोग पढ़ें। इसके बाद यदि आप लोग सेकंड यूनिट की तरफ बात करोगे कि स्ट्रक्चरल जो प्रॉब्लम्स है कंटेम्प्रेरी इंडिया की वो कौन-कौन सी हैं, तो मेरे हिसाब में एक जो कुछ टॉपिक है वो आपको ये ज़रूर देख लेना चाहिए कि सामाजिक दृष्टि से पिछड़े वर्ग की समस्याएं हैं एसटी और एससी की, उसको आप बहुत अच्छे से पढ़ें, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस ज़रूर आएंगे एसटी एससी से संबंधित। इनकी योजनाएं कौन-कौन सी हैं, इसकी समस्याएं कौन-कौन सी हैं, उनको क्या दूर किया जा सकता है, और जितनी भी समस्याएं उनके सजेशंस आप अपने दिमाग में ज़रूर रखें, क्योंकि सुझाव लिखोगे तो उत्तर प्रभावी हो जाएगा और पूछा भी जाएगा आपसे। इसी प्रकार से आप यहाँ पर मेरे सामने ग्रामीण समस्याओं को आप ले सकते हो, सांप्रदायिकता को यदि छोड़ना चाहो तो, कि ग्रामीण समस्याएं क्या-क्या होती हैं और इसमें लिंग भेद की समस्या किस प्रकार से ज़्यादा है, इनके क्या कारण हैं और कैसे इनको दूर कर सकते हैं। सांप्रदायिकता इनमें से मतलब किसी किन्हीं दो टॉपिक्स को जो आपको उचित लगे। इसी प्रकार से दहेज एवं बाल विवाह की बात करें, विवाह विच्छेद सॉरी यानी ड्रॉवरी एंड डाइवोर्स दोनों हैं, तो ये इसको आप यहाँ पर मेरे सामने कोई भी दो टॉपिक यहाँ पे आप देख लो, बाल विवाह को भी देख सकते हो। आप चाहो तो अब जैसे तीसरा टॉपिक छोटा है, छोटा है कंपैरेटिवली कि एड्स और भारत में युवाओं की प्रॉब्लम्स, मतलब भारत में कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स है जिसको यूथ फेस कर रहा है, उसके क्या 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 कौन-कौन सी समस्याएं हैं और क्या-क्या कारण हैं और उनका समाधान क्या है। यानी तीन चीज़ें आपको पढ़नी है, एक तो प्रॉब्लम कौन-कौन सी है, क्या उनके कारण हैं और सजेशंस आपकी तरफ से, और यदि सरकार ने कोई उपाय किया है तो वो आप देख सकते हैं क्वेश्चन के फॉर्मेट के अकॉर्डिंग। यदि फोर्थ यूनिट की हम लोग बात करें तो बाल अपराध और अपराध दोनों में क्या अंतर है। यहाँ मुझे ऐसा लगता है कि नीचे के दो टॉपिक बहुत अच्छे हैं, जातिवाद और आतंकवाद। तो जातिवाद क्या है उसके कारण, और आतंकवाद क्या है उसके कारण और उसके स्वरूप, इसके भी स्वरूप, ये इनको थोड़ा सा अच्छे से देख लें आप लोग। और भ्रष्टाचार और मादक तत्वों का सेवन, अब ये यहाँ से क्वेश्चन क्या है कि भ्रष्टाचार को आप पूछ सकते हो, ड्रग्स के ऊपर आप लोग एक क्वेश्चन बन सकता है। आप चाहो तो इसको छोड़ दो, फिर बाल अपराध वाले को पढ़ लो, अपराध बाल अपराध के ऊपर एक क्वेश्चन जरूर आएगा, तो बाल अपराध को आप लोग ढंग से पढ़ लें। इसके बाद हम लोग बात करें यूनिट फाइव की, तो यूनिट फाइव में आप देख पाओगे कि कोई भी दो टॉपिक जो आपको उचित लगे, लेकिन मेरा ये मानना है कि आप लोग इसको ज़रूर पढ़ें, गंदी बस्तियाँ और विकास से उत्पन्न विस्थापन। विकास से संबंध विस्थापन का मतलब ये होता है कि जब डेवलपमेंट होता है तो कुछ जो है झुग्गी झोपड़ियों का विस्तार हो जाता है, उसके आसपास का कुछ लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बहुत ऊपर हो जाता है, कुछ का घट जाता है, तो वो यहाँ पर थोड़ा सा दिखाई देगा। इसी प्रकार से आपको पॉवर्टी एंड अनएम्प्लॉयमेंट और पॉवर्टी एंड अनएम्प्लॉयमेंट में पढ़ना क्या है, निर्धनता क्या है, बेरोजगारी क्या है, दोनों के कारण क्या है और दोनों को दूर करने के लिए सरकार ने क्या उपाय किए। देखिए दोनों के कारण लगभग कमोबेश सेम है और दोनों के दूर करने के उपाय भी कमोबेश सेम है, इसलिए ये टॉपिक आप लोग के इंपॉर्टेंट है और इसको ढंग से पढ़ लेना, निर्धनता और बेरोजगारी को। और अशिक्षा और पर्यावरण प्रदूषण, तो यहाँ पर आप पर्यावरण प्रदूषण को थोड़ा सा देख लें। यहाँ पर जितने भी टॉपिक्स हैं उनके टुकड़े कर दिए, मैं आपको बताऊँ, इसीलिए मैंने आपसे कहा है कि आप तीन तीन टॉपिक में से किन्हीं दो दो को पढ़ लीजिए, बाकी को छोड़ सकते हैं। और ये बहुत सिंपल सा पेपर मेरे हिसाब में बनता है। रणनीति की मैं बात करूँ आप लोगों के साथ तो इस वाले पेपर में आप लोग कोई भी दो unit, you have selected select two unit और उसमें से आप लोग बीस बीस नंबर के दो क्वेश्चंस और यानी चालीस नंबर का ये हो गया, फिर दो क्वेश्चन दस दस के इन्हीं यूनिट से आएंगे ही, यानी ये साठ नंबर का हो गया और चार नंबर के एक एक के तो चौंसठ नंबर हो गया। और पढ़ना कैसे, कहाँ से पढ़ना है, मेरा ये मानना है कि बुक्स इसकी मार्केट में अवेलेबल है, नहीं मिलती है तो आप लोग पासबुक लीजिए, कोशिश करें वन वीक सीरीज से बचने की और नहीं पढ़े वन वीक से। आ, ये पेपर आपका बहुत अच्छा है, इसमें अच्छे नंबर लाए जा सकते हैं। इजी पेपर है। फ्लो चार्ट और डायग्राम ज़रूर बनाएं। डायग्राम कैसे बनाने हैं, जैसे माना कि बेरोज़गारी पूछा है तो बेरोज़गारी को ऐसे क्लासीफाई कर दिया, जैसे ग्रामीण बेरोज़गारी है या शिक्षित बेरोज़गारी है, छिपी हुई बेरोज़गारी है, यानी उसका फ्लो चार्ट आप लोग ज़रूर बनाएं। गूगल पे देख लें आप लोग। कुछ बच्चे जी पैट का प्रयोग कर रहे हैं, जी पी चैट का, तो मैं मेरा ये मानना है कि उसका यूज नहीं करें, उतने अच्छे आंसर्स उनके नहीं हैं। आप सभी को मेरी तरफ से शुभकामनाएं, ऑल the best और गुड लक। और निश्चित तौर पर आज हम लोग और कुछ पेपरों के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। Thank you.